Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सर एक चीज जो हर एक बच्चा जो MBA इन Finance करना चाहता है उसके माइंड में होता है कि सर मुझे Investment Banker बनना है। आजकल इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एक बहुत ही सॉट आफ्टर डोमेन बन गया है, बहुत ही रिवॉर्डिंग डोमेन बन गया है, लेकिन बच्चों को ये नहीं पता होता कि एक्चुअली इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में करना क्या होता है। सो, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन बताने वाला हूं कि Investment Banker का काम क्या-क्या होता है, क्या-क्या उसको करना होता है और क्यों MBA in Finance के बाद एक बहुत अच्छा ल्यूक्रेटिव ऑप्शन है जिसको आपको परस्यू करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz underscore education, हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। एंड फ्रेंड्स अगर आप कैट crash course में एनरोल करना चाहते हो तो वो लॉन्च हो चुका है। ये इसके अंदर आपको वीडियो कोर्स मिलता है फॉर विंडोज लैपटॉप या एंड्रॉइड या आईफोन के लिए। इसमें डेढ़ सौ घंटे की आपको वीडियोस मिलती है, प्लस में आपको मॉक सीरीज मिलती है जिसमें आपको sectional wise, sectional test, topic wise test और twenty four by seven doubt forum मिलता है। इसके अलावा आपको थर्टी फुल लेंथ मॉक्स भी मिलते हैं और उनका डिटेल्ड एनालिसिस और सॉल्यूशंस भी आपको प्रोवाइड करे जाते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स इसकी फीस डबल नाइन डबल नाइन है, लेकिन आप इसको अभी डिस्काउंटेड प्राइस में फाइव ट्रिपल नाइन में अवेल कर सकते हो। इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एक्चुअली होती क्या है, तो इन्वेस्टमेंट बैंक का काम सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना ऐसा नहीं है। इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एक काफी, अ, मल्टीपल एस्पेक्ट्स वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। वो फंड्स रेज करते हैं, कैपिटल रेज करते हैं फॉर दी फर्म, और ये वो किसके थ्रू कर सकते हैं, या तो डेट के थ्रू कर सकते हैं यानी कि लोन ले सकते हैं, या इक्विटी डाइल्यूट कर सकते हैं, जो भी चीज। इसके अलावा और भी इनको कुछ काम करने होते हैं, for example mergers and acquisition advisory करते हैं और कॉर्पोरेट फाइनेंशियल सर्विसेज में भी ये पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा इनको एक्सीलेंट ग्रास्प इनके पास होनी चाहिए of the knowledge of investment climate की इस समय कैसे इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट चल रहा है, और पॉपुलर इन्वेस्टमेंट व्हीकल्स की भी कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए। अगर कंपनी आईपीओ लेके आना चाहती है तो Investment Banker ये डिसाइड करेगा कि क्या ये सही समय है लेके आने का या नहीं, और लेके आने का तो क्या-क्या फॉर्मेलिटीज कंपनी को अपने दिमाग में रखनी चाहिए, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट चीजें अपने दिमाग में रखनी चाहिए, वो सब इन्वेस्टमेंट बैंकर्स डिसाइड करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम और डिटेल में जाने कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग को क्या करना होता है, ये तो हम समझ चुके हैं कि भाई कैपिटल रेज करनी होती है, चाहे डेट से या इक्विटी से वो डिसाइड करेंगे या मिक्सचर ऑफ बोथ से। उसके बाद उनको ट्रांजैक्शंस की असेसमेंट भी करनी होती है और फाइनेंशियल एक्टिविटीज की भी, कि कैसे बॉन्ड्स एंड स्टॉक्स परफॉर्म कर रहे हैं, और with the help of investment bankers ये इनको प्रॉपरली प्राइस भी कर पाते हैं और वैल्यू भी इनके कर पाते हैं जो भी सिक्योरिटीज में ये वर्क करना चाह रहे हैं। और इनको क्या करना होता है, ये ऑल्सो प्रेजेंट करते हैं रिजल्ट टू देयर क्लाइंट्स जो इनकी परफॉर्मेंस है कि कैसे वो डिसीजन मेकिंग बेस्ट कर सके। सो, जो गुड Investment Banker होगा वो सारे के सारे फैक्ट्स अपने इन्वेस्टर्स को देगा ताकि वो एक बहुत ही अच्छी चॉइसेस कर सकें, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स की हो, चाहे वो किसी भी चीज में इन्वेस्टमेंट की हो, उसमें वो कर सकें। इसके अलावा इनकी क्या-क्या ड्यूटीज होती हैं ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्लाइंट की नीड के according long term and short term financial plans बनाने होते हैं। लॉन्ग टर्म में किस तरीके से करना है, शॉर्ट टर्म में किस तरीके से करना है। कोई न्यू बिजनेस अपॉर्चुनिटीज है उनको इनको रिकॉग्नाइज करना होता है। और भी प्रोफेशनल्स के साथ काम करना होता है, for example lawyers, accountants to help their clients, particularly mergers and acquisitions और आईपीओ लिस्टिंग के टाइम पर। फाइनेंशियल मॉडल्स क्रिएट करने होते हैं कि कहां से कंपनी के फंड्स आएंगे और कहां पे पैसा लगेगा, कैश फ्लो किस तरीके से चलेगा, कंपनी कैसे फंड्स रेज करेगी। फाइनेंशियल डील्स को स्ट्रक्चर करना होता है और नेगोशिएट करना होता है, और इनको न्यू मार्केट कंडीशंस के लिए भी रिसर्च करनी होती है और डेवलपमेंट करते रहना पड़ता है। तो करियर मैप किस तरीके से रहता है? फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बैंक में जा रहा है तो वो commercial banking, sales and trading, equity research और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में जा सकता है। अगर कोई इंस्टीट्यूशंस में जा रहा है तो प्राइवेट इक्विटी, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और रिसर्च में जा सकता है। अगर कोई कॉर्पोरेट में जा रहा है तो वो ट्रेजरी, इन्वेस्टर रिलेशंस और कॉर्पोरेट डेवलपमेंट में भी जा सकता है। और पब्लिक अकाउंटिंग के अंदर, ड्यू डिलिजेंस के अंदर, ट्रांजैक्शन एडवाइजरी और वैल्यूएशंस के अंदर भी वो जा सकता है। ये इन सारी ही जगहों पे करियर कोई अपना बिल्ड कर सकता है after becoming an investment banker. तो इसके लिए कुछ स्किल सेट्स भी चाहिए होंगी, क्योंकि एक बहुत ही अगर सॉर्ट आफ्टर डोमेन है तो ये भी कुछ डिमांड करते होंगे। सबसे पहले हमें भाई सेल्फ मोटिवेशन चाहिए, क्योंकि बहुत सारा पैशन चाहिए जो भी आप कर रहे हो, हाई एनर्जी एनवायरनमेंट है, ओवर लॉन्ग आवर्स भी वर्क करना पड़ता है। टीम वर्क आपको करना आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट, बिकॉज फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर आप अकेले नहीं हो, आप सब टीम का बड़े टीम का आप एक पार्ट हो, तो उन सारे एक्सपर्ट्स एंड प्रोफेशनल्स को साथ लेके चलना आना चाहिए। न्यूमेरिकल स्किल्स तो आपकी बहुत अमेजिंग होनी चाहिए, बिकॉज आपको फाइनेंसेस, डेटाज एंड नंबर, इन सारी चीजों को बहुत चंक करना पड़ता है, तो ये काफी अच्छा होना चाहिए। कम्युनिकेशन आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी क्लाइंट्स के साथ, स्टेक होल्डर्स के साथ, जिनके साथ भी आप मिल रहे हो, फर्म्स के साथ, आपके नेटवर्क के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप और कम्युनिकेशन होनी चाहिए। एनालिटिकल स्किल तो मस्ट है। फाइनेंशियल एक्सपर्ट जब आप होगे तो जो भी रिपोर्ट्स आपके सामने आएंगे उनको किस तरीके से एनालाइज करना है वो बहुत जरूरी है। क्रिएटिविटी इन दी सेंस कि अब लेटेस्टली आप और क्या चीज कर सकते हो, you have to think out of the box. Sometimes हो सकता है कन्वेंशनल जो सिचुएशंस है या कन्वेंशनल मेथड्स है वो वर्क ना कर रहे हो और आपको कुछ new out of the box सोच के इंप्लीमेंट करना पड़े। फास्ट पेस्ड एनवायरनमेंट में आपको अपने आप को अडेप्ट करना है कि भाई आप भी उसके अंदर साइड बाय साइड चल सको, आपको ऐसा ना लगे आप पीछे छूट रहे हो। और कमर्शियल अवेयरनेस भी आपकी होनी चाहिए, जिसके अंदर स्ट्रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए बिजनेस स्ट्रक्चर्स की और बिजनेस किस तरीके से पोजीशन होती है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कि अगर कोई Investment Banker बनता है तो उनकी कौन-कौन सी कंपनीज में जॉब लग सकती है, टॉप इन्वेस्टमेंट बैंक्स कौन से हैं, तो अगर आप एक Investment Banker बन जाते हो तो आप इन टॉप कंपनीज के साथ काम कर सकते हो। आप जेपी मॉर्गन चेज में जा सकते हो, आप गोल्डमैन सैक्स के साथ कर सकते हो, बैंक ऑफ अमेरिका के साथ कर सकते हो, मॉर्गन स्टैनली के साथ कर सकते हो, सिटी ग्रुप के साथ कर सकते हो, क्रेडिट सुइस के साथ कर सकते हो, बार्कलेज के साथ कर सकते हो, डॉइच बैंक के साथ कर सकते हो, यूबीएस के साथ, आरबी कैपिटल मार्केट्स के साथ, आरबीसी कैपिटल मार्केट्स, और भी बहुत सारे इन्वेस्टमेंट बैंक्स हैं, बहुत सारे इंडिया के भी हैं जिनके साथ आप काम कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आप Investment Banker बनना चाहते हो तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि भाई MBA in Finance अगर आप बहुत अच्छे कॉलेज से कर लेते हो तो आपके जो वेज हैं वो बहुत सारे ओपन हो जाते हैं। तो इसके लिए ऑलरेडी हमने चैनल पे बहुत सारी वीडियोस MBA in Finance की बनाई हुई है, आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जाके देख सकते हो, उनको आप मॉनिटर कर सकते हो, उनको आप देख सकते हो, उनसे आप सीख सकते हो कि कैसे अगर आप MBA in Finance करते हो तो आप एक Investment Banker बन सकते हो, कौन-कौन से कॉलेजेस है, क्या-क्या पढ़ाया जाता है, सब चीजें आपको इस, इन वीडियोस के अंदर मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने बात करी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के बारे में, Investment Banker के क्या-क्या काम होते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको pen drive course, crash course या किसी लाइव बैच में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें WhatsApp या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.